प्रोसेस गिनते रहो पहला प्रोसेस यह है धुलाई का होगा उससे पहले आरी के ब्लेट से जितनी मट्टी है सारी मट्टी पहले चुटाई जाएगी कंडीशन देख लो मजाई हो रही है एक नमबर की और यहीं फेलियर होता है सबसे ज़्यादा मामलाच क्रेंग कितनी बुरी तरीके से कटा है देखो क्रेंग के बुरादे देख रहे न है अब समझ सकते हो इंजिन ओवराल में इतनी ज़्यादा लापरवाईया होगी तो गाड़ियां कैसे चले करके और यह है इंटेक मेनिफोल्ड सारा गाड़ी का जो है एर कई जो जान होता है न फेफड़ा वह यह है इसे भी बढ़िया करके माजो यह जो दिख रहे ना यह स्टेनर है और यह चेंबर का उठाया हुआ कचराय देखो कौन सा जो आपका क्रेंग कटा यह देखो यह क कुलेंट ना हुनिक वज़े से गलते हैं भाई इंजन की तो धुलाई हो गए चारो तरफ से कर ली हमने बढ़िया धुलाई काफी रगड़ाई करी है तब जाके चमक पाई है यह भी रगड़ाई हो गई तो भी आप सभी को पहले दिल से राम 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 में मुकेश चंद् हो गया धर के कटाई वाला फेस ना एमरी फेस इससे जो आउट रहता जैसे जगह आउट है इधर सही है तो खाली आउट वाला भरेगा ऐसा ने धर के कटाई कर दिया पूरा ही खतम हो गया एक दो तीन चार ऐसे करके सब्सक्राइब ग्रेंडिंग करा दी और हमने क्या किय है बैरिंग को चेंज किया है जो बैरिंग सीज हो गया थे क्रेंग दूसरा है उसमें क्रेंग दूसरा था जो सीज हो गया तो लेकिन यह दूसरा क्रेंग है और बैरिंग देख सकते बिलकुल न्यू बैरिंग तो बीगन एब मेन बैरिंग चेंज करा दी थर्स वार्सल बि करेंगे और आप एक एक चीज़ देखते जाहिए कि किन किन पॉइंटों को मैं मेजर कर रहा हूं इसमें लगाते हैं कब तक के लिए जब तक के लिए ओईल पंप ऊपर न चड़ाये तब तक के लिए खाली लगाते हैं ऐसा नहीं न लगाए पूरा जाएगा अब इस क्रेंग को रखेंगे तो देख कैसे घुमा रहे हैं अलग अलग है अराम से अराम से ठीक है बस सिर्फ इस प्ले के लिए के वारसल भी लगाए जाता है तर्स वारसल और किसका काम कोई नहीं है और कट वाला हम ऐसा बाहर के तरफ में रखा जाता है यह देखो बस सिंपल और यह की है इसको भी कट वाला बहार रख दो चलो इधर धक्का मारू बैस बस अब यह लगाने के बास सिर्फ गैप देखना पुरता है तीन थाउजन का गैप है की नहीं को उस से जादा नहीं होना Ch hai all हमने को बदल कैसे जानेंगे क्रेख ओर औरिज़िनल ना क्वार्ण का गाड़ी का रेनों का रिनल्ट का लोगो यह ध्यान करना इसका मतलब लोगो हो है क्रेंग पर थे χoires हमारा उरिजञनल उरेगं वो भी और से लिए हैं कैसे जाने ठाका उरिजञनल में यहां रहेनों का मारका देख सकते हैं ठीक है तो विल्कुल ओर इसनलों यह बैरिंग बिल्कुल जैनवन ठीक है और जैन्वन ना डालेंगे न तो इतना मज़ा नहीं आगा गाड़ी के अंदर चल तो जाएगा दो तीन मैने बढ़िया चलेंगे पर वह फेलियर हो जाएगा यह देखो रिनल्ट की रिनल्ट रिनल्ट मनें पिस्टन हमारा जैन्वन है सारे मार्किंग देख सकते हैं लिए प्रिक बढ़िया कंपनीह उसा भी पिस्टन डोनों हमने ओरीजिनल ले ली और उरिजिनल पर ही चलेगा पास में लेकर है यह चीज होनी चाहिए यह देख रहे हो ना ज्यादा प्ले ना कुछ भी विल्गुल सैट है अब यह मजा आगे इसके अंदर आप रिंग को चाक कर लेते हैं यह है टॉप रिंग और यह है कंप्रेशर रिंग तो हमने इसमें लगा लो जो पर इसमें लगालो और स्पैंडल रिंग जो होती है इसको इसमें लगा लेते हैं मेजर करने के लिए जैंड़ तो 0.15 क्या बात है मतलब सारे 0.15 है में हटाओ अब यह तीनों का गैप हमने मेजर कर लिया अब एक रिंग को लेंगे तीनों सिलीब को मेजर करेंगे क्या सिलीब भी खरा दिया नहीं काट आएकि नहीं पास में यहां मिस्टेग होती है बद यह थोड़ा दसावधानी रखनी है बिल्कुल सेट यहां थोड़ा तसल्ली जिस मिस्टेग न कर ली भाई जिन्दगी उसने जीत ली सिकंदर बन गया जिसने यहां जल्दिवाजी की वह भाईया सिकंदर से यह वो रिजनल हमने रिंग चैट कर ली बिल्कुल 00 है अब इसमें रिंग फिट करेंगे और भराग कर नहीं भाएध से आपने देखा था कि उसका जो किनेक्टिंग रोड था यह सीज हो गया था और हमने इसमें बिल्कुल ठुमक्ल काला पड़ गया था कि फिटीग बदला और एक एग बदला नहीं होता है में नया का बात होता है निउवरांड का देख्यों नहीं करते ही ब양ा अब बैरिंगी देख्यों के है यहां यह ए तक है यूंअ हुआ कि यह आधे हो गया अब हमने क्या चीजg चेक्ट एक तो बेरिंग हमारा बैक लग गया बढ़िया दूसरा piston फीन क्या piston पीन में प्ले है कि नहीं एिकुल play नहीं है फिस्टन फीन क्या यह बाहर आ रहा रहा है इधर से च्थे ससे मार पर अपिक्स होता है फिस्टन फीन में 好 डालना ज़रूरी है फुखला काम से इंजन नहीं चलेगा अब इसको टाइमिंग मारका है यह टाइमिंग के तरफ रखना है तो त्रामिंग हमारे इदर है गराजी इदर रखेंगे अभी सी कंडिशन में लगाएंगे देख लोग्र कहां कहां करनी पद्रती है पहला एघ्चा अबी रिंग बताउमें दूसरा एक कनेक्टिंग रोड भी कि पीस्टन पीन पे ठीकशे अब टीसरा लगाना है हमारा फिस्ट चलिदन पर और सुलीब फे लगा के एह दखो मज़ा गया इसको इसे इसको इसे और फिष्टर रिंग को सेट करना आप पिष्टर को सेट करने का सिंपल मैफेट क्या है भाई भा सिंपल मैं जी एको भयोगघा नीचे वाला इस्पेंडर को इधर दिया और दूसरा वाला apart यहां कर दिया यह दो हो गयाublique कीृ है में आपते उरेंगों कॉणट के यह बीच में दोनों आ जाएंगे यह पिस्टन रिंग का लोकेशन अब इस पर डाल लो जितना दिल करे तुम्हारा देखो जी उतर बहुत ज्यादा अबस देखो ज्यादा फैला हुआ इसको कम करो ताकि रिंग का फैलाओ जो है वो कम होगा थोड़ा सा और कम करो अज टेकनिक बता रहा हूं जिन्दिगी में कभी कोई उस्ताद बताने का ना भाई ठीक है तो एक सिकन्द किनारी ज्यादा उलनो मोर दिए है हेमर यूजी कर लेता हूँ जार देखो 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 दो फो यह दिखा ओ लाइन दिखाओ यहां लाइन यह इतनी जवर्जास लाइनिंग जो है मजा आ गया चलो रहन दो पिस्टन हमने ठोक दिए लाइन से अब यहाँ प्रोसेस कंप्लीट हो गया हाफ इंजन अब रखेंगे हैड हैड से पहले क्या रखा जाता है हैड गैस कीट और हैड गैस कीट देखो कौन से डाल रहा हूं और तो यह अब आप इसको निकालो निकाल और हमण तो निकाल गैस कीट निकल गया अब गैसकीट में भी देखना पड़ेगा कि मौल जेनमी डेनमार को अकुछ भी लोकल पर आपको कोई भी ब्रेंडिंग कुछ भी लिखा हुआ नहीं मिलेगा लेकिन जैनवन पर आपको सीरियल नमबर इसके पार्ट नमबर यह जरूरी मेंसन किया वह रहेगा पार्ट नमबर का मतलब है कि आइटम क्या है आइटम ठीक है तो वह लगाओ इस पर निव साफ सुभाई देखी सकते बिल्कुल बहुत तगडी करके मजाई करी है यह साथ देख रहें ना विल्कुल एकको रेट और इस पे भी यह देख रहे हैं एमरी फेस इस पे भी लेना पड़ा हमें जरूर नहीं तो फिर गैस की तो चलेगा ही नहीं और यह रहा वाल तो गाइड, seat seal, ये चार आइटम डल गया, एमरी फेस हो गया, अब पानी यूज करोगे, तो यह से head का नास होता है, हाला कि अब मैं पानी यूज नहीं करूँगा, अब मैं original coolant डलूँगा, इन्होंने पानी यूज कर लिये थे, अब नया वाल ओल सारे डल गया, अब जो पानी यूज करेंगे, तो कहानी सीधा dead हो जागी, इसके लिए हमने original coolant मगाई है भाई, अब यह समार इनल्ट का बहुत सारा मगाई है, यह देखो, और एक डब बना मगाई है, यह दखो, तीन तीन डब्बे, देख रहे हो न, यह coolant का, और यह magnetic मगाई है, gear oil भी और engine oil भी, बि अराम से रखो, वह स्लोवली, बिल्कुल सीधा करो, क्या कहते हो, ओके, चलो, ठीक है, यह head हमारा लग गया, बिल्कुल बढ़िया, ठीक है, और engine में यार मज़ा तो तभी आता है, जब अच्छे ज़र क्लेनिंग हो इसकी, अब main चीजे है, timing का, timing guide देख सकते हैं, कितना गया, यह cut गया, पूरा, देखो, अंदर से कितना गड़ा हो गया, यह timing chain है, और यह adjuster है, bond लगा लगा के काम चलाया जा रहा है, चलो, कोई बात नहीं हमने उस ध्यान नहीं देना, अब इसको मेरे को complete kit change करना पड़ेगा, long time के लिए, यानि एक लाग तक खूले ना उसके के लिए, हमने दूसरा लेकर आये, Jan1, अब कैसे जानेंगे Jan1, तो सबसे पहले, reno का मारकिंग, reno का मारकिंग, है, इस पे देखो, reno की मारकिंग, जा पहले वाले में रेनो था, हाँ, इस पे भी था, इस पे भी था, यानि कि हमारा Jan1 है, यह दो, timing chain, इस पे भी कोई मार् पूरा कीट पूरा जैन्फा उनलें के शलो फिट करो लियाओ उन्टेक एवला दस्थे में यह वाला मार्का यह आनि एक मार्कार्णी ऐह न सक्षिंता ओपर एक का इस थो मार्का लघा लिए एक मार्का दिखाऊ जड़ा को यह तो यह क्रेंग की मारका देखना नों पॉइंट पे डिस्क अलर डाल दिया अब दोनों गाइट लगा लेंगे एक हमारा टाइमिंग हो गया अच्छा इंजन चले के लिए दो चीज की जरुवत ध्यान करना एक ओरिजिनल समान दूसरा इंजन की सफाई सफाई भी दिखा ठीक है दो चीज का ध्यान रखना अब दो चीज एक डम सेट होने चीए इंजन बोलेगा बम बोलेगा इंजन टाइमिंग कंप्लीट हो गई टाइमिंग मारका यहां से मिला रहा एक यहां से मिलाया एक यहां से मिलाया एक यहां से मिलाया यह टाइमिंग मारका मिला ली गा देखी लेते हैं तो काफी अच्छा है ठीक है एक राउंड घुमाने के बाद भी कोई दिक्कत नहीं चलो बताओ आज कहूं की ना कहूं इंजन क्यों सीज होता है आज नमूना देखोगे अभी हमने पूरी माज दी अब फीट करने जा रहे हैं एक बार तसली से चेक करें और यह तानने से भी नहीं हट रहा है यानि internally बोंड लगा हूँ है अब कहां से एक बर पल्टर हो जब देखें कहां से लगाया किसने लगाये इधा तो है नहीं कैसे लगाया कैसे हो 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 यह है अच्छा जब लो पस एदर अब कहानि क्या लाइन में क्यों खराब करता किसे लाइन खराब करता पूरा इंजन सीज और अधे फिटि इधर से टाइमिंग प्लेट हमने लगा दी ठीक है और यह वाटर फंपी दर से लगा दी अब रहे गया क्या इस ट्रेनर हमने कसी दी बिल्कुल चमबर रहे गया इसका चमबर पर अब इसे चमबर को लगाँगे बाहर से भी हमने मजा ही करी है ठीक है भाई इस पर ब्लैक बोंड लगाना सबसे बड़ी कलाकारी है ध्यान करना अब ब्लैक बोंड पर दिक्कत हुआ तो फिर मामला केडा पड़ जागा और सबसे ज्यादा जो इंजन फेल होते हैं यह ब्लैक बोंड के वज़ा से होते हैं कि बोंड सही नहीं लगाओगे इंजन फेल हो जाएगा मामला देख लो प्रिंटेट देख लो अठारे सो उन्नीस रोपे का मामला और यह वाला बार में कहानी बिल्कुल सेट हो जाए समझे रहें बात को यानि हलका फुल का बोंड लगा होगे तो लिकेज का चांस होगा फिर इंजन सीज होगा तो मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि एक बार में मज़ा आ जाए ऐसा काम भाई इसका चेंबर प्लास्टी का है कहीं हलके देख लो नाम तो बड़ी प्यारा है पर इंजन में ज्यादा पैसा लगता है कुईड में बता रहा हूँ बड़ा फेल होता रहता है बार बार तो अभी मैं चेंबर चुम्बर तो लगा दिया असाफारिस हुआ देख सकते हो भाई मैनत काफी करी है नहीं तो ऐसे चमकता नहीं है जल्दीद है बहुत बुरा हालता पर फिर भी हमने चमकाने को कोशिज किया पूरी-पूरी ठीक है और बूंड में थोड़ा लपरवाई हुआ कि खेल कतम है भाई दुबारा से मेनी फुल्ड को दुलाई है और इधर से हमारा इंजन भाई लमस्वम हाफ इंजन हो गया तैयार नाइट हो गए यह काफी अब चल रहा है घर को भाई इन लोगों ने इंजन भी चड़ा दी ज देख लीजिए कोई वैसा वाला नहीं है दूतरा थोड़ा समय ही लेट हो गया तो अरे मेरा इटरेस पाइन लिए गया तो अभी फिटिंग चल रही है देख लो ठीकर चलो बहुत बढ़िया तो पहले ऐसा करते हैं कि पहले वाला आवाज चेक कर लेते हैं कि पहले इंजन पहले का वाज किया है उसके पाद फिर इसको स्टार्ट करेंगे कि अब बाद पूरा इंजन अबराल हो चुका है अब इस्टार्ट करते हैं इस्टार्ट करो जला कि थोड़ा सेट होता है अब है कि तेल पानी को चैप करते हैं कि तेल तो नया ही डालाता देश वक्ते हैं देखाओ अधर इंजन के अंदर की सफाई की बाद है कि शीशे की तरह निकल रहा है वर्ना निकलते ना है अब हम इसको तो रहा करेंगे कम सब्सक्राइब पान से च्छे गंटा पेट्रोल गारी है तो च्छे गंटा दूआ उठ रहे हैं ठीक है पान से च्छे गंटा रहा करेंगे इंजन बढ़िया साइलेंट हो गया कोई भी मिसिम नहीं है जगाडी के सब अंदर अब दूआ उठ गया यह दूआ चुकी फस्ट इस्टार्ट करते है तब ऐसा दूआ उठता पहली बार जो इस्टार्ट करेंगे इंजन को इंजन करने के बाद तब ऐसा दूआ उठता बहु सारे लोग डर जाते हैं यार हुए है बड़ा दूर कर लोगे तो दीजी वेल्टी उसकी अठी रहेगे आई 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 और आवाज में भाई मजा आ गया जो बात है मस्त आवाज हो गया इंजन का बाकी तो यह लोग फीट कर दिये था सुबरे कितने बज़े काये हो साड़े चार बज़ा यह ते बज़ सुर्म खढ़िया है रहा है रहा मत तुबूर तो कर ली हमने स्टार्व करकर सारी लाइट यह यह कि तो पैर कर राफ हो गया और भुफं का कि दो नमबर एक नमबर करके रखते हैं ऐब थोड़ा सा स्केनर से मैं बेसिक सेटिंग चेक कर लेता हूं कुछ सेटिंग वेटिंग या कोई डेटा वेटा गडबर तो नहीं है तो मैं इसके लिए स्केनर कनेक्ट किया वहां लोकेशन है ठीक है तो मैं इसकेन करके सिर्फ यह डेटा चेक करना है कि हमने कुछ गडबर डेटा तो नह कि राद का सीन है बाई नाइट का सीन में अगताम आइट माम रखाण घौलवा दिमाने अभी दुलवाई अगरी को बैतरीन में कि अब एक जीज द्यान देना यहां पे मैंने रीड फोल्ड कोड करना एक कनेक्ट कर रखा है ना रीड अब ध्यान देना यहां डिलीट करेंगे तो यह नहीं आएगा यह देको पहले के कोड आ रहे थे ध्यान दो memory memory का कोड memory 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 देख रहे हो यह चीजे होती है भाई कोई भी करेंट नहीं है यह देको फूल हो गया ठीक है सब कुछ memory में है यानि कि पहले कितने सारे फोल्ट कोड आ रहे थे और सारा कुछ memory में चला गया काम करने के साथी अब गाड़ी देख लो कितनी साइलेंट हो गई गाड़ी में मजा आ गया। जो बात कोई भी फोल्ट कोड उट नहीं और करेंट में नहीं है सब मेरी हो गया पहले काया हुआ करेंट है और वो मुवाइल कहा सगीर गया मेरा यहां आ जाओ मैं दिखाता हूं मैंने गाड़ी भी दुलवा दिया भाई टकाटक इंजन कि देख कितनी साइलेंट कि मज़ा आगया भाई कि रे कैसा खटर पटर कर रहा भाई कि मज़ आ गया गाली के अंदर क्या कहते है यसे इतना दिल को सुकुन मिला है और आवाज इतनी साइलेंट कैसा है छोटू है मज़ आ जागया तो चुकर छोले पुल्चे बेचता है वर अबरमें छोले कुल्चे करता है रहता है कैसा लगा वाद तेरा मज़ा आ गया ना अभी कम से कम 20 किलोमेटर गाड़ी चलाई हमने और हमने पेट्रोल भी भराया इसमें और यह सी पेगी गाड़ी को ट्राई ले रहा है गाड़ी बढ़िया हो गई बाकी एक वराउड लेते हैं ठ्राई देख सकते हैं रोड़ी खड़ा हूं मैं अभी अब जीरो से मैं स्टार्ट करना चल रहा हूं गाड़ी के चलाना अब बिल्कुल स्लोली चलाऊंगा मैं ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा भगाऊंगा मैं गारी को बहुत स्लोली चलाते हूं चलूंगा मैं जितना रेस मांगेगी उतना और एसी ओन करके चला रहा हूं मैं एसी ओन करके देख लीजिए वह स्लोली जाने देंगे जितना काड़ी ले सकती है वह उससे ज्यादा नहीं मैं यहां से पहले यूटरं लेता हूं पर मैं जल्दी ना कर रहा हूं बिल्गुल स्लोली जैसा रिस्पोंस करती यह इसकी के बहुत बड़िया गारी हो गई मज़ा आरहा चलाने में जो एक्सीलेटर है गाडि कैने रही है भी विलकुल आजसे भी जाने किनों आप देखो खूद फूर पूररी जासी जासी गाड़ी कैसे निकल है कि आप कि ट्राइ कर ली भाई हमने काफी गाड़ी हो गई मस्त मज़ा आगया गाड़ी के अंतर कोई दिक्कती नहीं कोई टेंचन नहीं बिल्कुल मस्त और में चीज़ है कि कोई चैक लाइट नहीं चैक लाइट के लिए मैं इतना ट्राइ ले रहा था मैं यार देखो 20-30 किलोमेटर चलना भी जरूरी है पच्पन पर इस्टार्ड गया था मैंने हैं उसको 74 पर फेर इस्टार्ड का दूसरा और उसके बास से अभी देख सकते हैं एक क्यासी हो रहा है यानि कि बिल्कुल सैट है इस टैम में मुझे लग रहा है कि यह लपरवाईया किसकी रहती है यह तो मेरे को समझ में नहीं आता है पर जो भी हो बारहाल मैंने भाई इमांदारी से बनाई है गाड़ी और बहुत ही दिल लगा के बनाया इस गाड़ी को तो गाड़ी रिस्पोंस भी कर रही है इतना बढ़िया चल भी रही है कोई दिक्कत ही नहीं है मेरे को तो मज़ा आगया गारी चला के और इतनी प्यारी चल रही है और एसी पर यह देख सकते फुल एसी ऐसा नहीं एक बैसा नोर्मल सी से देख सकते बंद है इसा फूल एसी पर चल रहा हूं है टेंशन फिरी होगे तो इसलिए भाई सब लोगों को इतना आपने मुहबबत की है चैनल के साथ में आपने आशिरवाद दिया है तो सब लोगों को दिल से थेंक्यू और वीडियो के यहीं एंड करता हूं गाड़ी बिल्कुल चका चक होगे मस्त होगे गाड़ी चोटा चोटा रेड लाइट है चुकी यहां जितना चल सकती है उतना चलाया मैंने दुकान पर भीड़ बहुत है चल रहा हूं अभी दुकान पर मिलेंगा बाई नेक्स वीडियो में नए इंजन अबराल के साथ हमें कोई आप लोगों का जैसा पूरा जैसा रिक्वायर र प्रभू से प्रार्थना करता हूं कि आप लोग खुश रही हैं सौस रही हैं और भाई सावधान रही है और गाड़ी है मजाई गाड़ी ने तो थेंक्यू